एक मुद्दत के बाद आए हैं वो, शुक्र है चलो आए तो वो। दोस्तों नमस्कार। आपने शायद ये शेर नहीं सुना होगा और शायद आप ये भी नहीं जानते होंगे कि इस शेर को लिखा किसने है, पर आप ये ज़रूर जान गए होंगे कि झारखंड में लंबे इंतज़ार के बाद झारखंड CGL की वैकेंसी आ गई है। और मैं इसकी बात करूं तो 2016 में ये वैकेंसी आई थी, जिसमें पीटी हुआ था, लेकिन मेंस को कैंसिल कर दिया गया था, पूरे एग्जामिनेशन प्रक्रिया को फिर कैंसिल कर दिया गया था। फिर से वैकेंसी 2019 में आई, फिर आई और अंततः 2023 में फिर से आ गई है। तो 7 साल के लंबे इंतज़ार के बाद फिर से ये वैकेंसी आपके सामने आ गई है। 14 साल के वनवास के बाद जब राम जी वापस आए थे तो हमने दिवाली मनाई थी, तो 7 साल में हम छोटी दिवाली तो मना ही सकते हैं। तो मेरा ये कहना होगा कि आप सब इसकी तैयारी शुरू कर दें। कुछ बच्चों का कहना है कि 60-40 का मुद्दा है और तब तक हम इस वैकेंसी को, इस परीक्षा को नहीं होने देंगे जब तक कि हमारी मांगें मान नहीं ली जाती हैं। मेरा पूरा सपोर्ट है उनको कि आपकी मांगें मानी जाएँ, आपकी मांगें जायज़ हैं और झारखंडियों को उनका अपना हक मिले। और आप लड़ाई भी करते रहें, लेकिन साथ में पढ़ाई भी करते रहें और तैयारी भी करते रहें, क्योंकि इतिहास गवाह है कि ऐसी लड़ाइयाँ भी हुई, हालांकि कुछ लड़ाइयाँ सफल भी हुई, फिर भी सरकारों ने जब चाहा एग्जाम्स हुए और बहालियाँ भी हुई। बहुत दिन पहले की बात नहीं है, आप याद करें JPSC, छठी JPSC, उसमें भी ऐसे लड़ाइयाँ हुई थी और कुछ बातें मानी भी गई थी, लेकिन अंततः वो बहाली भी हुई। सातवीं JPSC में भी कुछ ऐसा ही हुआ था। तो मैं ये मानकर चलता हूँ कि इस बार इतिहास को दोहराया नहीं जाएगा, बल्कि एक नया इतिहास लिखा जाएगा, हम ये मानकर चलते हैं। फिर भी आप सब को मेरा सलाह होगा कि आप लड़ते भी रहें अपने हक के लिए, लेकिन साथ में पढ़ते भी रहें ताकि आपकी तैयारी होती रहे। मैं आपको यहाँ बताऊंगा कि कैसे झारखंड CGL की हम तैयारी करें और ख़ासकर उसकी पेपर 3 की तैयारी हम कैसे करें ताकि आप बेहतर तैयारी कर सकें। एक बार आपका सचिवालय सहायक की परीक्षा यानी कि एग्ज़ाम या विज्ञप्ति कह लें आया था 2012-13 में। मैंने उसमें पीटी क्वालिफाई किया था, मेंस भी क्वालिफाई किया था, लेकिन मेरिट लिस्ट में हम लगभग 3 क्वेश्चन से पीछे रह गए थे। फिर जो आपका वैकेंसी 2016 का आया था झारखंड CGL का, उसमें भी मैंने पीटी क्वालिफाई करा था, पर मेंस तो उसका हुआ ही नहीं और उसके बाद फिर से ये विज्ञप्ति आ गई है। तो ऐसे में हम ये मानकर चलेंगे कि ये विज्ञप्ति, ये जो एग्जामिनेशन पूरी प्रक्रिया है वो पूरी हो और उन बच्चों को, उन बेरोज़गार बच्चों को जो एक बेहतर रोज़गार की तलाश में है, एक उम्मीद की आशा में बैठे हुए हैं, उनकी उम्मीद पूरी हो और उनका आशा पर ये खरा उतरे एग्ज़ाम।
तो देखते हैं कि आप पेपर 3 की तैयारी कैसे करें। और मैं इससे पहले ये बता दूं कि इसमें 2017 पोस्ट हैं, तो एक अच्छी पोस्ट है और इसमें आप प्रयास करें कि इस 2017 में एक पोस्ट आपकी हो जाए। आपको पता है कि झारखंड CGL है या, और ऐसे आपने देखा होगा JGGLCCE 2023 के नाम से आपने इसे देखा होगा। हम आज बात करेंगे पेपर 3 की तैयारी कैसे करें। हालांकि मैं और भी कुछ वीडियो अपलोड करूंगा और मैं उसमें बताऊंगा कि और जो चीज़ें इसमें हैं उसको कैसे बेहतर देखा जा सके, लेकिन अभी मैं बात करूंगा पेपर 3 की। तो आप देखें पेपर 3 की तैयारी हम कैसे करेंगे। दोस्तों, आपको पता है कि जो तीसरा पेपर आपका होगा वो सामान्य ज्ञान का होगा और इसमें और भी चीज़ें हैं उसको हम देख रहे हैं। इसमें आप इस वीडियो को सही से देख लें और इत्मीनान से देखें ताकि बहुत सारी चीज़ें आपकी जो समस्याएं हैं, जो संदेह हैं वो ठीक हो जाएंगे, हल हो जाएंगे और आप बेहतर तैयारी कर सकेंगे। आप इसमें देखें कि इसमें जो है आपका कुल 6 सेक्शन कह लें, 6 सेक्शन से आप बोर्ड पर देखें। और इसमें जो पहला आप देख रहे हैं सामान्य अध्ययन का 30 प्रश्न है, तो जो जनरल स्टडी है उसमें 30 प्रश्न आपके होंगे। और इसमें भी 30 में आप ये मानकर चलें कि इसमें से 4 से 5 क्वेश्चन जो होंगे वो झारखंड से होंगे। तो अगर आप झारखंड की तैयारी जो मैं बताऊंगा अभी आपको आकर छठवें सेक्शन में झारखंड ज्ञान में 40 क्वेश्चन यहाँ होंगे। तो मैं इसी के पहले बात कर लूँ झारखंड ज्ञान की। झारखंड का क्या इसमें इंपॉर्टेंस आप उसे देख लें, फिर मैं बाकी की बात कर लूँगा। झारखंड राज्य से संबंधित जो ज्ञान है वहाँ से आपके 40 प्रश्न होंगे और साथ में ये जो पहला सेक्शन है इसमें भी 4 से 5 क्वेश्चन झारखंड का होगा। तो कुल आप मान लें कि 40 और अगर 5 यहाँ से मान लें तो 45 क्वेश्चन झारखंड के होंगे। इसलिए झारखंड एक इम्पोर्टेंट रोल अदा करेगा। तो आप झारखंड की तैयारी बेहतर कर लें। झारखंड में आप देखें क्या क्या आप उसमें देख सकते हैं। तो झारखंड की भूगोल की तैयारी आप कर लें, इतिहास को देख लें, सभ्यता संस्कृति उसका भाषा साहित्य को देख लें, स्थान, खान खनिज उद्योग, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का जो योगदान है उसे देख लें, साथ में जो उसका विकास योजनाएं हैं, जो झारखंड से खेल खिलाड़ी आते हैं, इन तमाम चीज़ों को आप देख लें। कुल मिलाकर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि झारखंड का जो करेंट अफेयर है उसे आप ज़रूर देख लें और उसके इर्द गिर्द अगर आप तैयारी करेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पकड़ में आ जाएंगे। तो आप झारखंड की एक तैयारी कर लें बेहतर ढंग से और उसका जो करेंट अफेयर्स है उसकी तैयारी भी अच्छी कर लें। और करेंट अफेयर्स आप ज़्यादा नहीं, करीब एक साल का, जो एक साल के अंदर का करेंट अफेयर्स है उसे आप देख लें और झारखंड का करेंट अफेयर्स देख लेंगे तो आपकी ये जो 45 प्रश्न हैं ये पकड़ में आ जाएंगे। और ये 45 प्रश्न आपको पकड़ लेने ही चाहिए। हो सकता है एक दो छूट जाए, लेकिन मैक्सिमम कवर आप यहाँ पर कर सकते हैं क्योंकि एक लिमिट के अंदर एक क्वेश्चन आएंगे। तो आप झारखंड पर अपनी पकड़ को मजबूत बना लें।
फिर देखें कि सामान्य अध्ययन की बात मैंने करा तो मैंने कहा था कि 4 से 5 क्वेश्चन आपका झारखंड का यहाँ पर आना है, तो 25 क्वेश्चन मोटा मोटी हम मानकर चलते हैं कि सामान्य अध्ययन से होंगे। और ये इसका जो सिलेबस है ना वो थोड़ा ज़्यादा होगा, ज़्यादा बड़ा होगा, क्योंकि सामान्य ज्ञान की बात है। और इसमें आप देखें कि भारत और उसके जो पड़ोसी देश हैं उन तमाम चीज़ों को इसमें देखना होगा। साथ में जो समसामयिक करंट अफेयर्स यहाँ पर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, तो करंट अफेयर्स यहाँ पर भी आप देख लेंगे और करंट अफेयर्स के इर्द गिर्द ही आप तैयारी करें बेहतर होगा, ज़्यादा क्वेश्चंस पकड़ने के चांस हैं। साथ में आप बुक्स को देख लेंगे, जो बुक्स एंड ऑथर्स का जो है चैप्टर आप उसे देख लें, यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं और उसमें भी करंट बुक्स को देख लें बेहतर होगा। साथ में खेल खिलाड़ी को देख लें, मुद्रा को देख लें, कैपिटल करेंसी से आप बोलते हैं उसे आप देख लें, और थोड़ी सी भारत के भूगोल, राजनीतिक व्यवस्था और राष्ट्रीय आंदोलन जो हुआ था, आज़ादी का आंदोलन जो हुआ था, उसे आप ज़रूर देख लें। तो ये कुछ महत्वपूर्ण हिस्से हैं जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस पकड़ में आने के चांस होते हैं। तो इन सब्जेक्ट्स को, इन टॉपिक्स को आप देख लें और उनकी तैयारी बेहतर कर लें। साथ में पहले आप सिलेबस को बढ़िया से देख लें, जो भी आपका सिलेबस है आप उसकी जो भी है उसे पढ़ लें, सिलेबस को बेहतर ढंग से पढ़ लें और उसके सारे पॉइंट्स को आप देखें और उसी सिलेबस के इर्द गिर्द आप तैयारी करेंगे तो आपकी तैयारी बेहतर होगी। सामान्य विज्ञान 20 प्रश्न के होंगे, तो ये सामान्य विज्ञान बहुत टफ नहीं होना, नाम ही है सामान्य विज्ञान, तो बहुत डेप्थ में आपको नहीं जाना, पर हाँ इतनी गहराई में जाना है कि आपके क्वेश्चंस पकड़ में आ जाए। तो बहुत गहराई में आपको नहीं जाना, पर थोड़ी सी गहराई में आपको जाना है। आप जनरल साइंस का क्वेश्चंस कर लेंगे आराम से, तो ये कर लें। जो आपका जनरल मैथ है, सामान्य गणित है, यहाँ पर भी आप देखें तो बहुत अंदर आपको नहीं जाना, इसका भी मैथ जो है बहुत टफ नहीं होता, लेकिन एक लेवल इसका भी है, तो आप मैथ को देख लें। मैथ में आपका अंकगणित है, बीजगणित है, त्रिकोणमिति है, क्षेत्रमिति है, तो इन टॉपिक्स को आप देख लें, यहाँ से क्वेश्चंस मैक्सिमम कवर आपके हो जाएंगे। लेवल बहुत हाई नहीं होता, बट हाँ एक लेवल है, मैंने कहा आपको। रीजनिंग को देख लें, रीजनिंग से भी आपके 20 क्वेश्चंस हैं, तो रीजनिंग बहुत टफ नहीं होता। आप रीजनिंग पर थोड़ा ध्यान देते हैं तो यहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चंस यहाँ से 20 में 20 पकड़ सकते हैं और ये आपका स्कोरिंग पोर्शन हो सकता है मैथ और रीजनिंग। तो यहाँ पर अगर थोड़ा आप ध्यान दे दें तो मैथ और रीजनिंग आपके लिए स्कोरिंग पोर्शन हो सकता है। फिर देखिए कंप्यूटर का ज्ञान, तो कंप्यूटर नॉलेज में 20 क्वेश्चन है और हालांकि इसमें कहा गया है कि जो कंप्यूटर डिवाइसेस हैं नए नए आए हुए, MS office है और MS window है, आप इसकी तैयारी कर लें, साथ में इंटरनेट की तैयारी कर लें, तो आप इन्हें देख लें। लेकिन मैं ये कहूँगा कि एक डेप्थ में जाकर आप देखें, क्योंकि जो पिछले एग्जाम्स इसके हुए हैं वहाँ मैंने देखा है कि थोड़े डेप्थ में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। साथ में जो ऑपरेटिंग सिस्टम का नया वर्जन है, साथ में आपका जो एंड्रॉयड मोबाइल का नया वर्जन है, उन चीज़ों से आप अवगत हो लें। यहाँ से भी क्वेश्चंस पहले बने ही हैं, तो यहाँ से क्वेश्चंस फिर बनने के चांस है। तो मैं ये कह रहा कि एकदम वो ऊपर ऊपर लेकर आप नहीं चलें, थोड़ा सा डेप्थ में उतरें, थोड़ी सी गहराई में आप उतरें उस विषय के और तब तैयारी करें, तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस पकड़ में आने के चांस हो जाएंगे। और मैंने झारखंड नॉलेज की बात मैंने करी, तो आप यहाँ देखें कि सामान्य गणित और रीजनिंग, यहाँ से आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस पकड़ में आ जाएंगे। फिर झारखंड ऐसा पोर्शन है जिसके आप तैयारी कर लें, क्योंकि एक लिमिट सिलेबस है इसका, तो उस लिमिट में आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं और यहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चंस आप पकड़ सकते हैं। ठीक है, फिर अगर आप उसके बाद बात करें तो सामान्य विज्ञान और कंप्यूटर का नॉलेज है, यहाँ से क्वेश्चंस आप मैक्सिमम पकड़ सकते हैं। ये जो सामान्य अध्ययन है, यहाँ से सारा क्वेश्चंस पकड़ पाना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि इसका जो सिलेबस है थोड़ा वास्ट होता है, थोड़ा बड़ा होता है कहने का सेंस, तो वहाँ थोड़ा टफ होता है। तो इन तमाम पोर्शंस को आप ऐसे ही देखें तो उम्मीद है कि आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं और आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं। और आपको पता है कि बहुत दिन के बाद ये वैकेंसी आई है, तो बहुत सारे लोग भरेंगे, बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे थे इसके, तो कट ऑफ बेहतर होगा। ऐसे में जब कट ऑफ ज़्यादा होगा तो आपको तैयारी भी अच्छी करनी होगी। तो आप अभी से लग जाएं, आप आज से लग जाएं, पहले सिलेबस को देखें और उसके बाद सिलेबस के अनुसार तैयारी करना शुरू कर दें। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं कि आपके पास जल्दी एक बेहतर नौकरी आ जाए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।